Danny Bollywood के दुनिया के एक लेजेंडरी विलियन और हमें बहुत ज़्यादा प्राउड होता है कि हमारी इंडस्ट्री में इस तरह के लेजेंड्स एग्जिस्ट करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि बॉलीवुड के इस नामी विलेन को एक बार एक प्रोड्यूसर ने वॉचमैन की जॉब ऑफर कर दी थी? तो आज कब की और कैसे में मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि कब Danny को वॉचमैन की जॉब ऑफर की, क्यों प्रोड्यूसर ने Danny को एक्टर की जगह ऐसा काम दिया और फिर कैसे Danny ने बता दिया कि वो वॉचमैन बनने के लायक नहीं बल्कि एक महान एक्टर बनने के लायक है, जिसे आगे चलकर इंडिया ने पद्मश्री से सम्मानित किया। Danny को इंडस्ट्री में अपने पहले चांस से पहले कुछ टाइम तक स्ट्रगल करना पड़ा था। आपको बता दें कि Danny एफटीआईआई ग्रेजुएट ही नहीं है, बल्कि वहां से उन्होंने गोल्ड मेडल भी जीता था और उनके साथ ही जया बच्चन और असरानी। इनफैक्ट जया बच्चन Danny की बहुत अच्छी फ्रेंड थी, दोनों बॉलीवुड में साथ ही आए थे। जहां जया बच्चन को जल्दी ब्रेक मिल गया, वहीं अगर बात करें Danny की तो उन्हें काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ा था। कारण उनके लुक्स, उनकी छोटी-छोटी आंखें, क्योंकि Danny गैंगटॉक सिक्किम से थे और उनके लुक्स एक्टर की तरह नहीं थे। यही कारण था कि Danny को काफ़ी टाइम तक स्ट्रगल करना पड़ा। वो कई महीनों तक अलग-अलग प्रोडक्शन हाउसेस के चक्कर लगाते रहे। जहां एक तरफ दूसरे प्रोडक्शन हाउसेस को काम नहीं देना होता था तो वो कुछ जवाब नहीं देते थे। ऐसे में एक प्रोड्यूसर ने Danny को कुछ इस तरह की बातें कही कि वो बातें उनके दिलो दिमाग पर बहुत गहरा जख्म छोड़ गई और वो जख्म Danny ने सालों तक जिंदा रखा। ये प्रोड्यूसर थे मोहन कुमार, जो उस टाइम के बहुत ही नामी प्रोड्यूसर थे, बहुत ही अच्छी फिल्मों पर वो काम कर रहे थे। अनजाना, आप आए बाहर आई, ये सभी फिल्में मोहन कुमार ने ही बनाई है और तभी काम मांगने के लिए Danny भी मोहन कुमार के पास गए। लेकिन वो मीटिंग इस तरह की होगी Danny ने सोचा भी नहीं था। एक्चुअली मोहन कुमार ने जब Danny को देखा तो उन्होंने Danny के लुक्स का मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा कि इतनी छोटी-छोटी आंखें लेकर तुम्हें कौन एक्टर बनाएगा, तुम एक्टर बनने आए हो, तुम्हारा दिमाग खराब है। यहाँ पर बड़े-बड़े हैंडसम लड़के काम ढूंढते हुए सड़कों पर ऐसे ही घूम रहे हैं। हाँ, राजेश खन्ना की भी आंखें तुम्हारे जैसी ही लगती है, लेकिन वो तो पंजाबी है ना। जाओ बेटा जाओ, कुछ और काम ढूंढो, हीरो बनने लायक तो तुम हो नहीं, और अगर कोई काम नहीं मिले तो फिर मेरे पास आ जाना, मैं तुम्हें काम दे दूंगा। मोहन कुमार ने Danny को कहा कि मेरा एक बंगला है जिस पर तीन वॉचमैन तो ऑलरेडी है, चौथे के रूप में मैं तुम्हें भी रख लूंगा, दो टाइम का खाना भी दे दूंगा और कुछ पैसे भी दे दूंगा। दस घंटे का काम है, मेरी बात को बुरा मत लगाना, लेकिन तुम्हें कोई पागल ही होगा जो फिल्म में हीरो क्या जूनियर आर्टिस्ट का भी काम देगा।
Danny को उस वक्त मोहन कुमार की वो बातें सुनकर बहुत गुस्सा आया। वो चाहते तो वहीं पर मोहन कुमार के ऊपर हाथ भी उठा देते और कुछ भी कर लेते, लेकिन उस टाइम Danny ने अपने उस गुस्से को अपनी शक्ति बनाया और वहीं से उन्होंने अपने स्ट्रगल की शुरुआत कर दी। वो शब्द Danny के दिलो दिमाग में इतना गहरा असर कर गए थे कि उसके आगे जब भी Danny काम किया करते थे, हर दिन वो वाकया उनके दिलो दिमाग में आता ही था। Danny जो खुद एफटीआईआई से ग्रेजुएट थे, गोल्ड मेडलिस्ट थे, उन्हें किसी प्रोड्यूसर ने इस तरह से कह दिया, ये उनके लिए बहुत ही ज़्यादा डिप्रेसिंग बात थी। फाइनली ईयर 1971 में Danny की किस्मत का सितारा चमका और किसी ने उनके टैलेंट को पहचाना। जी हाँ, बी आर इशारा ने Danny को अपनी फिल्म ज़रूरत में काम दिया। इनिशियली अपने करियर के कुछ टाइम तक Danny ने सेकंड लीड के रोल निभाए, लेकिन जब से उन्होंने नेगेटिव रोल्स निभाना शुरू किया तब से उनको बहुत तारीफ मिलने लग गई। एटीज़ में Danny सबसे बड़े नेगेटिव रोल्स करने वाले एक्टर थे और यही वो टाइम था जब Danny के पास इतना पैसा था कि वो खुद के लिए मुंबई में एक बंगला खरीद पाए। तब जाकर Danny ने जुहू में एक बंगला बनाया। इस बंगले को Danny ने बहुत खूबसूरती से बनवाया। सिक्किम से, लंदन से, दुनिया भर के नामी आर्किटेक्ट्स ने इस बंगले पर काम किया है और Danny ने अपने इस बंगले को डेकोरेट करने के लिए सभी शॉपिंग भी अब्रॉड से ही की थी। बॉलीवुड स्टार्स के सबसे खूबसूरत बंगलों में Danny का नाम टॉप पर आता था। इतना अच्छा बंगलो बनाया था और बॉलीवुड के हर गलियारे में Danny के इस बंगले की बात होती थी। वेल, अब आप ये सोचेंगे कि Danny ने वो बंगला बनाया तो उससे मोहन कुमार को क्या फर्क पड़ा। वेल, Danny के उस बंगलो बनाने से एक तरफ जहां ये प्रूव हो गया कि मोहन कुमार ने जिस आदमी के लिए सोचा था कि वो एक वॉचमैन बनेगा, वो आदमी आज इतना पैसा कमा लेता है कि जुहू में पॉश एरिया में अपना खुद का एक बंगलो बनाता है। और वो बंगलो कहाँ बनाता है? ठीक मोहन कुमार के उसी बंगलों के पास जिस बंगलों के वॉचमैन की नौकरी मोहन कुमार ने Danny को ऑफर की थी। कई सालों और महीनों तक मोहन कुमार ये बिलीव नहीं कर पाए कि जिस आदमी को वो एक टाइम पर वॉचमैन की जॉब ऑफर कर रहे थे, वो आदमी आज उनका पड़ोसी है और उसका बंगलो मोहन कुमार के बंगलों से कहीं ज़्यादा आलीशान है। पहले इस पूरे किस्से को सुनकर हम यही कह सकते हैं कि Danny एक अच्छे एक्टर तो है ही, साथ ही एक बहुत अच्छे इंसान भी है, जिन्होंने अपने उस गुस्से को कंट्रोल करके उसको अपनी पावर बनाया और हार्डवर्क किया। वहीं अगर बात करें मोहन कुमार की, तो इस इंसिडेंट को देखकर यही लगता है कि भले ही मोहन कुमार को फिल्म की कहानियों की या फिल्मों की बहुत समझ होगी, एक्टर्स की भी समझ होगी, लेकिन इंसान की समझ उन्हें शायद नहीं थी। इसीलिए एफटीआईआई के एक गोल्ड मेडलिस्ट स्टूडेंट को उन्होंने वॉचमैन की जॉब ऑफर की, जिसे आज इंडिया ने पद्मश्री से नवाजा है। कब की और कैसे में आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारी ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.